हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए एक कोमेंट में जे श्री कृष्णा जरूर लिखें फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि 25 अक्तूबर 2022 को लगने वाला सूरे ग्रहन क्या बारत में दिखाई देगा और अगर दिखाई देगा तो किन किन शेतरों में ये ग्रहन दिखाई देगा सूतक काल का समय क्या होगा क्या सूतक काल बारत में मानिये होगा चलिए जानते हैं डिटेल में लेकिन उससे पहले अगर आप स्पोर्ट दक्स चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास्पनी बैल आइकन को भी प्रेस कर दें और वीडियो अगर हल्फुल लगे तो प्रीज वीडियो को लाइक को शेर भी जरूर कर दें चलिए जानते हैं पूरी जानकारी के साथ फ्रेंड्स अब तक आपको यही वीडियो देखने को मिल रही होंगी कि बारत में सूरे ग्रहन नहीं है तो फ्रेंड्स प्रीज आप अच्छे से जानकारी लीजिए बारत में पूरी तरह से यह सूरे ग्रहन दिखाई दे रहा है आप अपने आसपास के पंडित से जोधिश अचारे से जाकर पूछे क्योंकि आप अफवा में आ रही हैं ऐसा ना हो कि आप गर्वती हैं और ग्रहन के नियुमों का पालन ना करें ये सोच कर कि ग्रहन नहीं लग रहा है लेकिन आपको मैंने पहले से बताया है कि इस चैनल प पूरी तरह से बारत में दिखाई दे रहा है तो फ्रेंट सबसे पहले जानते हैं उस पूरी तरह से जब ग्रहन को माना जाता है जो ग्रहन पूरी तरह से बार्थ में दिखाई देता है जानि जिस समय पर ये ग्रहन है तब सूरे बार्थ में दिखाई देगा यानि ये समय रात का नहीं है इसलिए सूरे ग्रहन बार्थ में दिखाई देगा और इस ग्रहन का सूतक भी माननी होगा इसलिए आप शाम को चार बज कर 39 मिनट पर लग जाएगा और घ्रहन का मदे काल 5 बज कर 30 मिनट पर होगा और घ्रहन की समापती 6 से 26 मिनट पर हो जाएगी दियान से सुन लीजीए मैं फिर से टाईम कर रुपीट करती हूं कि 25 अक्तुबर 2022 मंगलवार का दिन शाम को 4 बच कर 29 नट पर ये ग्रहेंट लग जाएगा और ग्रहेंट कर जोїमेटर हो तो पांच बच कर 30 मिनट पर हो जएगी। वो 6 बचकर 26 मिनट पर हो जाएगी और सूरे ग्रहन का सूतक ग्रहन के 12 गंटे पहले लगता है इसलिए सूरे ग्रहन का सूतक 25 अक्टूबर मंगलवार की सुबा चार बचकर 39 मिनट पर सूरे ग्रहन का सूतक लग जाएगा आए जानते ही ये ग्रहन कहां कहां दिखाई देग तो फ्रेंट्स बारत में ये ग्रहान जादा तर जो प्रवाबशालिकिन शेत्रों में होगा तो ये देली, बैंगलोरू, नईदेली, बैंगलोरू, कोलकता, चनेई, उजयन, 12. नसी, मथुरा में ये ग्रहान मुखे रूप से दिखाई देगा और फ्रेंट्स वैसे तो ये और सूतक के नियम पूरे बारत में माननी होंगे इसलिए गर्वती महिलाओं को ग्रहन और सूतक के सब नियमों को फॉलो करना चाहिए ताकि आपका जो गर्व में बच्चा है वो पूरी तरह से सुरक्षित रहे और फ्रेंट्स जो ग्रहन से डेटिड जो भी नियम होंगे ज यहां पर एंड करते हैं थैंक यू गाइस